बहुत बड़ा बयान, बांग्लादेश में अब हिंदू खतरे में आ गए हैं, यह कहा है 1 करोड़ हिंदू आने को तैयार है, 1 करोड़ हिंदू आने को तैयार है। शुभेंदु अधिकारी का यह बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। गवर्नर को तत्काल प्रभाव से बात करनी चाहिए सेंटर से, यह कहा है। शुभेंदु अधिकारी भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, लीडर ऑफ ऑपोजिशन है। पश्चिम बंगाल के 1 करोड़ हिंदू इस समय दरकार लगा के खड़ा हुआ है लाइन से कि वो भारत आ सके। ऐसे में क्या करना होगा, ये अपने आप में बहुत टिकली सिचुएशन है भारत के लिए। इसीलिए शायद एस जयशंकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले हैं और राहुल गांधी से भी मुलाकात कर रहे हैं। यह बहुत बड़ी खबर है। रिजवान अहमद और मेरे साथ है, मेरे साथ फराज किदवई साहब हैं, समाजवादी पार्टी के नेता हैं और बहुत जाने माने और पढ़े लिखे हैं। विवेक मेरे साथ है। विवेक, 1 करोड़ हिंदू आने को तैयार है, उनकी जान को खतरा है।
जी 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 जी।
लगातार रिपोर्ट्स आ रही थी कि हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, क्रिश्चियंस को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन प्राइम टारगेट पे हिंदूज है।
देखिए, सबसे पहली चीज़ है, जुलाई 22 को एक ऐसी खबर थी कि यूनाइटेड स्टेट्स के स्टेट सेक्रेटरी उल्टा कह रहे थे बांग्लादेश की सरकार को कि पीसफुल प्रोटेस्ट आप अलाउ नहीं कर रही हैं और कटघरे में खड़ा कर रहे थे। अमेरिका का स्टैंड जो प्रेजेंट सरकार थी शेख हसीना की, उसके खिलाफ था। ये बड़ी क्लियर सी बात थी। और कहीं ना कहीं जो वेस्टर्न ब्लॉक है उसको ये लग रहा था कि Sheikh Hasina is trying to get too close to the Chinese. ये तो एक इसका एक फॉरेन और जियोपॉलिटिकल एनालिसिस है। दूसरा, आज की बात है कि वहां जो फौजी चीफ वकारुज्जमान साहब ने जब टेक ओवर किया, इंटरिम सरकार बनाई, तो सबसे पहले पैसिफाई करने के लिए उन्होंने स्टूडेंट्स को यही बोला कि जितने लड़के मारे गए हैं उनको जिस जिसने मारा है कार्रवाई की जाएगी। देखिए, जब आप अपने देश में युवाओं को मैनेज नहीं कर पाते, इकोनॉमिक्स मैनेज नहीं कर पाते, एम्प्लॉयमेंट मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो कहीं ना कहीं एक बार पहले श्रीलंका में ये चीज़ हो चुकी है, वहाँ के नेताओं को भागना पड़ा, और आज यहाँ। और मेरे ख्याल से इंडिया को हमारे क्या रिश्ते थे शेख हसीना से क्या नहीं, ये मैटर नहीं करता। हमारे रिश्ते बांग्लादेश से होने चाहिए, ना कि शेख हसीना से। इन केस वहां पे एक डिफरेंट स्टेबल गवर्नमेंट आ जाती है जो शेख हसीना को एक्नॉलेज नहीं करती है, नहीं जी, हमें, हमें उनको शरण फिलहाल नहीं देनी चाहिए और वेट एंड वॉच करना चाहिए, मेरा यह मानना है।
नहीं, आप कहने का ट्राई क्या कर रहे हैं? नहीं, मुझे लगता है वेट एंड वॉच ही हो रहा है, शरण तो नहीं दी गई है अभी तक, ऑफिशियल जानकारी तो नहीं आई है।
उनको सेफ पैसेज दे करके निकाल लेना चाहिए। नहीं नहीं, you have allowed हर। अब वहां क्या, वहां का जो आवाम है जो प्रोटेस्ट कर रहा है, हिंदुस्तान उसको क्या मैसेज दे रहा है कि आपने उसको वहां से भगाया, आप उससे खुश नहीं थे, आपने प्रोटेस्ट किया, नई सरकार बन रही है, लेकिन हम चैंपियन हैं, हम उसको आने देंगे, हम उसको शरण देंगे। ये मैसेज अगर हमने बांग्लादेश की आवाम को दिया तो ये पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक डिजास्टर है।
ये नहीं देना चाहिए। हमारे इंटरेस्ट में है कि हम फिर।
बड़ी खबर, बड़ी खबर, बहुत बड़ी खबर। पहला, पहला अपडेट, हिंडन एयरबेस पर शेख हसीना से मिले हैं एनएसए अजीत डोभाल। इस समय की बहुत बड़ी खबर है। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, शेख हसीना से मिलकर हिंडन से, हिंडन एयरबेस से निकल गए हैं अजीत डोभाल, यानी उनको नई दिल्ली में एंट्री नहीं दी, हिंडन एयरबेस, इंडन हिंडन एयरबेस में ही मुलाकात करी है। ये तस्वीरें हिंडन एयरबेस की हैं और हिंडन एयरबेस पर इस समय मीडिया बाहर सिर्फ अलाउड है, अंदर की तरफ अलाउड नहीं है। ये इस समय की बड़ी खबर है और सामान्य तौर पर एयरफोर्स का वो बेस है, इसलिए वहां पर सामान्य तौर पर भी यही घटनाक्रम रहता है। आ, लेकिन ये आप एक बड़ा अपडेट, आप एक बड़ी बात कह रहे हैं, एक बड़ा एंगल दे रहे हैं। ये तस्वीरें हिंडन एयरबेस की हैं। ये आ, मेरे साथ यहां पर कई सारे मेहमान हैं, मैं उनका रुख करूंगा, लेकिन लेकिन एक सेकंड, जो बात विवेक ने बोली है, जो बात विवेक ने बोली है उसके क्या मायने हैं? रिजवान अहमद,
जी देखिए, कुछ हद तक मैं विवेक जी की बात सर बहुत कम सहमत होता हूं, आज सहमत हूं। और आओ जो उन्होंने कहा प्रॉक्सिमिटी टू चाइना, आप इनकी इकोनॉमी देखिए, इनकी आर्मी देखिए, इनकी इवन एजुकेशन में देखिए, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर में देखिए, पोर्ट्स में देखिए, और आप ये कह रहे हैं कि ये जो हालात हैं इसके पीछे फॉरेन पॉलिसी जिम्मेदार नहीं है, इसके पीछे आईएसआई भी है, फंडामेंटलिस्ट भी हैं और चाइना का हाथ है, क्योंकि चाइना चाहता है कि जिस कंट्री में भी मेरी बीआरआई बने वो, वो कंट्री मेरी गोद में बैठे, और यही सोच के चाइना ने इनके देश में इन्वेस्टमेंट किया। लेकिन अब इनको दोनों नावों में पैर रखना था, इन्हें चाइना को भी खुश करना है और भारत को भी खुश करना है। पांच बिलियन डॉलर लेने ये चाइना गई, वहां गई, वहां से डॉलर लेके आ रही हैं, इंडिया को तीस्ता का प्रोजेक्ट दे रही हैं। तो कुल मिला के इन्होंने बांग्लादेश को, बांग्लादेश को ओवर एम्बिशियस बना दिया अपनी ज्योग्राफिकल लोकेशन की वजह से।
मेरे साथ मेरे साथ मजार खान जुड़ रहे हैं। वन, वन सेकेंड, मेरे साथ मजार खान है, बांग्लादेश से, आ, बांग्लादेश से हैं, पत्रकार हैं। मजार खान, एग्जैक्टली स्थिति क्या है? शेख हसीना इस समय भारत के अंदर है और एनएसए अजीत डोभाल के साथ उनकी मुलाकात हुई है, ये जानकारी है, लेकिन ये हालात बद से बदतर क्यों हो गए बांग्लादेश के अंदर और यहां से अब स्थिति कहां जाती हुई दिखती है? Mister Khan, my straight question to you sir.
Being a journalist मैं ये कहना चाहता हूं कि protest was very neutral and very much straightforward that students जो हैं उनकी डिमांड थे कि उनकी जो कोटा सिस्टम है नौकरी के वास्ते और यूनिवर्सिटी एजुकेशन और अदर सेक्शन पे वो कोटा रद्द किया जाए। Very innocent demand was that. अगर गवर्नमेंट पहले से ये डिमांड पूरे थे और कोर्ट की जो राय, राय के लिए, हाई कोर्ट के राय के लिए वो, वो वेट कर रहे थे, वो अगर आगे हो जाते तो फिर ये बात इतने दूर तक नहीं आता। और आपको तो पता ही होता है कि जहां भी इस, इस तरह की प्रोटेस्ट हो,
लेकिन मजार खान, मजार खान ये भी था कि विपक्ष ने बहुत प्रोवोकेट किया वहां पे बच्चों को, जिसकी वजह से इतनी बड़ी कंडीशन खराब हो गई।
आ, आज की दुनिया पे आपको तो सोशल मीडिया के जो हालत है, र्यूमर बहुत ज्यादा, बहुत जल्दी एवं और ज्यादा फैलता है।
जी, मतलब आप कह रहे हैं सोशल मीडिया के जमाने में झूठ जल्दी जब फैलता है,
र्यूमर, हाँ, ये झूठ के सहारे कुछ लोग झूठ के आड़ में आके ये जो न्यूट्रल डिमांड था स्टूडेंट का, इस डिमांड के ऊपर आके सवार हो गया और इसी बहाने ये लोग जो तोड़ फोड़ हुआ, दैट वाज नॉट नेसेसरी. और पुलिस ने जो फायरिंग की वो भी that was not required. Very simple issues था। 16 साल गवर्नमेंट एक, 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 लगातार 16 साल वो आवामी लीग गवर्नमेंट था, पोजीशन पे था। एक महीने की एक, एक प्रोटेस्ट ने, न्यूट्रल, न्यूट्रल एक प्रोटेस्ट ने सरकार गिरा दिया। तो इसके पीछे तो कोई ना कोई है, ये तो
इसके पीछे तो कोई ना कोई है। और आईएसआई का बड़ा हाथ, आईएसआई की स्क्रिप्ट मानी जा रही है ये पूरी, ये भी एक व्यू है, आईएसआई की स्क्रिप्ट है।
है।
और क्या वहां पर आ, आप खान साहब बता सकते हैं क्या वहां हिंदूज और क्रिश्चियंस को भी टारगेट किया जा रहा है, जिस तरह की खबरें आ रही हैं?
आ, आ, आपको जो खबरें मिल रहे हैं वो भी थोड़े देर पहले तो हमने बोला था कि र्यूमर के जमाना है अब, हाँ? सोशल नेटवर्क पे र्यूमर के जमाना। यह तो आवामी लीग जो है ना, वो भी तो मुस्लिम है, उनके घर पे, पे तो आ, हमला हो रहे हैं। होम मिनिस्टर जो था आ, आ, कमाल, उन, उनके घर को आग लगा दिया गया, ठीक है। आ, आ, एक आ, जैसे एक जेल था शेरपुर पे, पांच सौ कैदी वो निकल पड़ी, कारागार को क्या बोलते हैं, जेल से। So not only Muslim, if you see that जो आपकी सिचुएशन खराब करना चाहता है वो हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, क्रिश्चियन किसी को भी नहीं छोड़ेगा ना।
किसी को भी नहीं छोड़ेगा। लेकिन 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 जो खबर आ रही है इस समय हिंदुस्तान के पास कि वहां से कई हिंदू वहां से पलायन करना चाहते हैं और हिंदुस्तान वापस आना चाहते हैं, ऐसे में क्या करना चाहिए? आ, जो अब इस समय अपडेट आ रही है, आ, ऐसे में आ, ऐसे में क्या करना चाहिए, ये सोचने वाली बात होगी। जिस तरह से शुभेंदु अधिकारी का थोड़ी देर पहले स्टेटमेंट आया। किदवई साहब
हिंदू,
देखिए <clears throat> देखिए अमीश जी, सबसे पहले तो जो बांग्लादेश में हो रहा है, हमारे बहुत सारे को पैनलिस्ट बोल रहे हैं, कोई बोल रहा है कि शेख हसीना उसके लिए जिम्मेदार हैं, कोई बोल रहा है कि वहाँ पर जो हालात चल रहे थे वो उसके लिए जिम्मेदार हैं। लेकिन मेरा एक बड़ा स्ट्रांग बिलीव है, एक बहुत अच्छा शेर है कि तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लुटा।
जी,
मैं बताऊं कि काफिला क्यों लुटा, तेरा राहजनों से था वास्ता, मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। अल्टीमेटली ओनस जो है वो लीडर को लेना पड़ता है।
दूसरी बात यह है कि रिजवान भाई अभी कह रहे थे कि इनकी फॉरेन पॉलिसीज जो हैं वो बेसिकली जिम्मेदार हैं।
जी।
तो हमारा ये मानना है कि फॉरेन पॉलिसीज जो शेख हसीना की थी, भाई उन्होंने अपनी कंट्री को देखते हुए जो भी उन्होंने डिसीजंस लिए, अपनी फॉरेन पॉलिसीज बनाई, वो उनके रिजल्ट्स में कहीं ना कहीं झलक रहा था, चाहे वो आप उनकी पर कैपिटा इनकम की बात कर लीजिए, चाहे उनकी एक्सपोर्ट्स की बात कर लीजिए, और चाहे तो उनकी जीडीपी ग्रोथ की बात कर लीजिए। आज से छह महीने तक बांग्लादेश जो है एक प्रोग्रेसिव नेशन की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन क्या है कि अब आप देखिए कि यहां पर से एक लेसन क्या है अमीश जी, जो लेसन कहीं भी कुछ होता है ना, एक कि अगर मान लीजिए कोई इंसिडेंट होता है तो उससे हम सीख सकते हैं।
बिल्कुल सीखना चाहिए कहीं पर। जी जी, अच्छा पॉइंट है आप।
लेसन ये है कि 2009 में जो शेख हसीना साहिबा थी वो एक थंपिंग मेजॉरिटी से आई और पूरे बांग्लादेश ने उनके ऊपर बहुत एतबार किया और पूरे देश की कमान उनके हाथ में दी। लेकिन उसके बाद में जब अमीश जी बांग्लादेश में इलेक्शंस हुए तो विपक्ष ने उनके ऊपर कई सारे सवाल उठाए और यह भी सवाल उठाया कि इलेक्शंस में जो थी वो रिगिंग हुई थी और काफी एलिगेशंस थे। और तीसरे इलेक्शन में अमीश जी क्या हुआ कि वहां पर अनअपोज एक तरह से बांग्लादेश में शेख हसीना वहां पर पूरी सत्ता पर वो काबिज हो गई और आज आप रिजल्ट देखिए कि क्या है। तो सीख पूरी दुनिया के लिए, सीख आपके लिए भी है, सीख हमारी हमारे लिए भी है।
तो सीख किसके लिए है ये?
और आप देखिए, मैं मैं आपको बता, देखिए लो, देखिए उन्नीस सौ, अगर हम भारत की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से कई बार यह कहा गया कि भारत का लोकतंत्र खतरे में है, और लेकिन लेकिन हुआ क्या कि कई बार हिचकोले लेने के बाद भारत ने यह पूरी दुनिया को दिखाया कि अगर कहीं लोकतांत्रिक चेतना मजबूत है तो वो भारत की मजबूत है, चाहे वो इमरजेंसी का टाइम हुआ हो, इमरजेंसी के टाइम में भी लोकतंत्र को खतरा आया, मैं यहां पर बैठ करके बोल रहा हूं आया, लेकिन भारत ने उसको झेला।
नहीं, क्या सीख क्या है, क्या है सीख? जी जी
और 2014 के बाद से जो ठीक, और 2000 दो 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 हजार चौदह दो हजार चौदह के बाद जो भी लोकतांत्रिक खतरे इस देश में आए, लेकिन इस देश के लोगों ने डट करके, यहां के विपक्ष ने डट करके 2014 के बाद से कई ऐसे मौके आए जहां पर हमको लगा कि लोकतांत्रिक वैल्यूज पर, लोकतांत्रिक चेतना पर खतरा है, लेकिन फिर भी विपक्ष ने, भारत की जनता ने, आपने, हमने, मीडिया ने, सबने,
नहीं, खतरा नहीं आया, लोकतंत्र समाप्त कर दिया गया था दो साल के लिए कांग्रेस की सरकार इंदिरा गांधी जी ने, जिसके साथ आपका अलायंस है आज। जी जी 2000 2014 के बाद कब ऐसा मौका आया जब लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को खतरा होने लग गया? आप बांग्लादेश के साथ कंपेयर कर रहे हैं बैठकर फराज किदवई साहब।
नहीं नहीं बांग्लादेश के साथ बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं नहीं, नहीं बांग्लादेश के नो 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 अमीश जी, नो नो नो, आप you are putting words into my mouth, no, मैं बांग्लादेश से कंपेयर नहीं कर रहा हूं।
नहीं, आपने बोला सीख है लेने के लिए, 2014 के बाद भी ऐसे खतरा आया, कब आया ऐसा 2014 के बाद खतरा बताइए? दोनों नहीं, आपने खुद ही बोला। फिर
खतरा तब आया जब सुप्रीम कोर्ट ने चंडीगढ़ में इलेक्शंस हो रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला no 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 no, अरे सुप्रीम कोर्ट ने कहा it's a murder of democracy.
आप क्या बात करते हैं sir? वो मतलब सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो जो Chandigarh का मामला था उसको आप आप मतलब मतलब पेटी पॉलिटिक्स के लिए Chandigarh के अंदर एक आदमी अगर गलत कर रहा था जिसमें कार्रवाई हो गई, उसको आप कंपेयर कर रहे हैं इस पूरी घटना के साथ।
Supreme court, मैं देखिए no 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 not petty Amish ji, नहीं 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 अमीश जी, अमीश जी सुप्रीम, मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि हमको जो है हर चीज में छोटा या बड़ा लेसन मिलता है।
I am shocked
सुप्रीम कोर्ट ने कहा था it's a murder of democracy and it's a mockery of democracy. मैं आज भी बोल रहा हूं कि लोकतांत्रिक चेतना पूरी दुनिया में अगर सबसे ज्यादा मजबूत है तो वो भारत में मजबूत है।
sir, लोकतांत्रिक चेतना इस देश की मरी थी, इस देश की लोकतांत्रिक चेतना को मारा गया था, कांग्रेस की सरकार थी, स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री थी, लोकतांत्रिक चेतना को ध्वस्त कर दिया गया था।
हिचकोले, जब जब हिचकोले ली,
वो थी लोकतंत्र की हत्या।
मैं मैं अमीश जी
नहीं नहीं नहीं, अब सुनना पड़ेगा सर, लोकतंत्र की हत्या कब थी? और अब 2014 की बात करते हैं, मतलब 2014 के बाद लोकतांत्रिक तरीके से चुना हुआ देश का प्रधानमंत्री आता है, आप कहते हैं लोकतंत्र खत्म हो रहा है 2014 के बाद। कमाल की बात है, मतलब आपकी चॉइस का प्रधानमंत्री नहीं आ रहा तो लोकतंत्र खत्म हो रहा है।
अमीश
आप 2014 के बाद, मतलब यो आपको लगता है कि मोदी के आने से लोकतंत्र, लोकतंत्र समाप्त हो गया।
अमी
ये गाना आपने 2019 में भी गाया, चुनाव हुआ 2024 के अंदर आपकी पार्टी की सैंतीस सीटें आई उत्तर प्रदेश के अंदर, बीजेपी की 33 आई। लोकतंत्र, लोकतंत्र जिंदा हुआ या लोकतंत्र कब्र में चला गया? जवाब दीजिए इस बात का किदवई साहब।
अमीश जी मैं फिर वही बोल रहा हूं कि
नहीं, मैं कह रहा हूं आपकी पार्टी की सैंतीस सीटें आई 2014 के बाद, 2024 के अंदर लोकतंत्र जिंदा हुआ या लोकतंत्र कब्र में चला गया? जवाब दे। बंगाल के अंदर बीजेपी चुनाव हारी, ममता बनर्जी चुनाव जीती, लोकतंत्र जिंदा हुआ, लोकतंत्र कब्र में चला गया?
अमीश जी अमीश जी मैं बार बार बोल रहा हूं कि भारत का विपक्ष, भारत की जनता इस बात की गारंटी है कि जब जब लोकतंत्र पर प्रहार होगा भारत का विपक्ष खड़ा होगा।
बताइए
आदरणीय अखिलेश यादव जी खड़े होंगे, आदरणीय अखिलेश यादव जी लोकतंत्र को बचाने के लिए खड़े होंगे और लोकतंत्र को बचाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं आपके चैनल पर।
सर, बांग्लादेश में अखिलेश यादव क्या कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा।
लेकिन लेकिन आप लेकिन जो मैं कहना चाह रहा हूं
ओके रिजवान अहमद, एक सेकंड, रिजवान अहमद कुछ कहना चाहते हैं। You made your point Rizwan Ahmed.
देखिए कितने अफसोस की बात है जब हम लोग चैनल पर बैठे बांग्लादेश की स्थिति पर अपना अपना ओपिनियन देने के लिए, और किदवाई साहब ने यहां पर समाजवादी पार्टी का चुनाव प्रचार शुरू कर दिया। क्या हम चुनाव प्रचार के लिए बैठे हैं जनाब? यहां पर नहीं बैठे हैं ना। तो अब मेरे एक सीधे से सवाल का बस आप जवाब दीजिए। बांग्लादेश में इस समय अकलियत खतरे में है, हमेशा से खतरे में थी, अब और भी खतरे में है। आप क्या इस मंच पर बैठ के बोल रहे हैं कि बांग्लादेश से आने वाले हिंदू शरणार्थियों को, हिंदू शरणार्थियों को भारत को अपनी यहां पनाह देनी चाहिए? हिंदू शरणार्थियों को, क्या आप सरकार के साथ हैं या सरकार के खिलाफ हैं?
जवाब, जवाब।
रिजवान भाई, देखिए रिजवान भाई के साथ प्रॉब्लम क्या है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये पार्ट लेने के लिए फौरन जो है आप समाजवादी पार्टी का यहां प्रचार बताने लगे। अरे रिजवान भाई, क्या आप भारतीय जनता पार्टी का प्रचार कर रहे हैं? पहली बात।
उन्होंने तो बीजेपी का नाम भी नहीं लिया, मतलब अगर नाम लिया हो तो आप कोट करिए प्लीज।
नहीं, सीधे सीधे वो कह रहे हैं ना कि समाजवादी पार्टी का हम प्रचार कर रहे हैं।
मैंने तो किसी का नाम भी नहीं लिया,
अरे भाई, हम समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं।
उन्होंने एक पॉइंट
आप ही तो कर रहे हैं।
समाजवादी पार्टी जो है वो एक लोकतांत्रिक पार्टी, आदरणीय अखिलेश यादव जी लोकतंत्र को बचाने की पीडीए की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है समाजवादी पार्टी का मैं पक्ष रखूंगा। लेकिन रिजवान भाई, मैं फिर से बोल रहा हूं, अमीर जी आप पूरा कंप्लीट नहीं करने दे रहे हैं।
सर, एक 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 किदवई साहब, आप बड़े आप आप, आप बड़े आप।